Okay, so hello everyone, so अब बनाते हैं हमारा सेवेंथ चैप्टर, ओके, सेवन अंडरस्कोर, और इसमें बेसिकली मैं आपको बताने वाला हूँ मैथमेटिकल फंक्शन Data Science के लिए क्या इंपॉर्टेंस रखते हैं, ठीक है। तो इसमें Data Science में मैथमेटिकल फंक्शन एक तरह का लीनियर फंक्शन होता है। ओके, यहाँ लिखता हूँ मैं L I N E A R F U N C T I O N dot py, ठीक है। यहाँ एक मिनट लिखते हैं इसको Data Science, आपका नोट्स भी रेडी करते जाते हैं साथ साथ, और यहाँ मैं लिख देता हूँ लीनियर फंक्शन। ओके, देखो mathematical function actually as a data scientist बहुत बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है, क्योंकि हम क्या चाहते हैं बेसिकली Data Science के थ्रू किसी चीज़ का प्रिडिक्शन करना चाहते हैं, उसको इंटरप्रेट करना चाहते हैं, ठीक है, इसलिए मैथमेटिकल फंक्शन बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन जो लीनियर फंक्शन की अगर आप बात करोगे तो अगर मैथमेटिकल फंक्शन के साथ में अगर मान लो कि किसी दूसरे वेरिएबल को रिलेट करना है, ठीक है, वहाँ पर बेसिकली हम लीनियर फंक्शन का यूज़ करते हैं, जैसे कि किसी चीज़ की रिलेशनशिप निकालना। जैसे कि फॉर एग्जांपल ले लो आपने आ, ये जो dirty data dot C S V था इसको लेते हैं, ये वाला एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। इसको मैं एक्सप्लोरर पे ओपन करता हूँ एक बार और थोड़ा सा बड़ा करते हैं इसको, आ, नीचे, okay, average pulse, maximum pulse, hour sleep, ठीक है, ये साफ साफ आपको दिख रहा है यहाँ पे। ओके, तो मान लो मैं एक रिलेशनशिप की बात करता हूँ किसमें, जो कैलोरी बर्नेज का कॉलम है और जो एवरेज पल्स दिया हुआ है, ठीक है। तो हम एक प्रॉपर रीज़न ये निकाल सकते हैं, एज्यूम कर सकते हैं कि जो कैलोरी बर्नेज है वो जब भी चेंज होगा तो एवरेज पल्स चेंज होगा, ठीक है। सिंपल सा एक सिंपल सी बात है, है ना। जब भी कैलोरी बर्न जो है वो इंक्रीज होगा तो सिंपल है कि जो एवरेज पल्स है ये भी चेंज होना ही चाहिए, है ना। मतलब कैलोरी बर्न और एवरेज पल्स ये दो वेरिएबल ऐसे हैं जो कि डिपेंडेंट है एक दूसरे के ऊपर, ठीक है। मतलब कैलोरी बर्नेज डिपेंड है एवरेज पल्स पे, तो हम ये कह सकते हैं कि कैलोरी बर्नेज जो है वो एक डिपेंडेंट वेरिएबल है और एवरेज पल्स जो है वो एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, ठीक है। तो जो मैं बता रहा हूँ उसको बस ध्यान से आप देखते जाओ और इससे रिलेट करते जाना, बस उसको आपको पूरी चीज़ें ओवरऑल क्लियर हो जाएंगी, ठीक है, क्योंकि ये मैंने इसको एक्सप्लेन किया हुआ है मैंने पिछले चैप्टर पे, ठीक है।
तो डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल की जो भी रिलेशनशिप निकलती है उनके बीच की, उसको हम मैथमेटिकली एक फॉर्मूला के थ्रू रिलेट करते हैं, जिसको हम कहते हैं फंक्शन, जो कि आपने यहाँ पर अभी ये जो देखा है फंक्शन वाली चीज़ें, लीनियर फंक्शन, ठीक है। तो जो भी रिलेशनशिप निकलेगी इन दोनों के बीच पे, उसको हम कहेंगे ये वाला लीनियर फंक्शन, ठीक है। जैसे अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ, अब आपको क्लियर हो गया होगा तो कि linear function has one independent variable, ठीक है, और वन डिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक है। और उसका जो फॉर्म होता है, यहाँ ऐसे लिखता हूँ रुको, and has the below form, okay. कैसा होता है बेसिकली ये ये एक्चुअल में क्या होता है, एक अपन ने मान लो वेरिएबल ले लिया y, ओके, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ लीनियर फंक्शन है इंडिपेंडेंट वेरिएबल, इंडिपेंडेंट वेरिएबल मतलब मान लो हो गया x, ठीक है, और डिपेंडेंट वेरिएबल का मतलब हो गया आपका y, ठीक है। अब क्लियर। अब देखो मैं यहाँ पे y लिख रहा हूँ और यहाँ पे लिखूंगा फंक्शन, इसके अंदर x, ठीक है। अब फिर करूंगा is equal to A X plus B, ठीक है। आपको कुछ क्लियर नहीं हुआ ना, ये क्या है कि y क्या है, f क्या है, x क्या है, a x क्या है, प्लस b कैसे आया है ना। अभी आप ये समझो कि ये जो फंक्शन अपन ने लिखा है ना, ये फंक्शन क्या करेगा, कैलकुलेट करेगा डिपेंडेंट वैल्यू की वेरिएबल। जब भी हम कोई वैल्यू वैल्यू चूज करेंगे f में, x में, a में, b में, वो तुरंत इंटरप्रेट करेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे this function used to calculate the dependent variable, जब भी हम कोई उसमें पुटअप करेंगे। अब इसमें जो है y, f, a, b, ये सब क्या क्या है इसके बारे में देख लो पहले आप, ठीक है। Y क्या है, आ, मैं ऐसे लिखता हूँ, y क्या है, y जो है वो है आपका आउटपुट, ओके। इसको बहुत ध्यान से देखना, आपको पूरी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक। फिर नीचे आ जाओ, x लिया है ना हमने, x क्या है, ये है आपका बेसिकली इनपुट, ठीक है, या आपको इसको बोल लो इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक है। उसके बाद जो a है, a बेसिकली क्या है, a को हम बोलते हैं अपनी लैंग्वेज में स्लोप, ठीक है। स्लोप का मतलब होता है ये एक तरह का कोएफिशिएंट होता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल का। ये हमको क्या देगा, मैं आपको टेक्निकल लैंग्वेज भी बता दे रहा हूँ, सिंपल लैंग्वेज भी बता दे रहा हूँ कि is the coefficient, ये मैंने बताया हुआ है पूरा, जो बाकी साई पाई वगैरह की सीरीज है ना, मैंने पूरा क्लियर किया हुआ है लीनियर रिग्रेशन वगैरह, ठीक है। तो वहाँ अगर आप पढ़ लोगे ना तो आपको ये चीज़ें आसानी से क्लियर हो जाएंगी। Of the independent वेरिएबल। ओके, या आप सिंपल लैंग्वेज में ये लिखो कि ये जो हम, ये हमको क्या करता है, ये, अ, किस, अ, परसेंटेज से कोई भी चीज़ चेंज होके डिपेंडेंट वेरिएबल बनी है, ये उसका रेट शो करता है। ठीक है, मैं यहाँ लिख देता हूँ it gives the rate of the change of the dependent P N D N T variable. ठीक, ये चीज़ क्लियर। अब इसमें एक और वर्ड है ना, देखो बी है, ये बी क्या है, बी को हम कहते हैं इंटरसेप्ट, C E P T। Intercept का मतलब जब, आम, जब x की वैल्यू ज़ीरो होगी, ठीक है, तो वो जो वैल्यू होगी ना उसी को कहते हैं इंटरसेप्ट। या आप ऐसा समझो कि ये एक ऐसा पॉइंट है जहां पर जो डायगोनल लाइन होती है वर्टिकल एक्सिस में वो क्रॉस होती है। ओके, मैं यहाँ लिख देता हूँ is the value of the dependent variable. आप यहाँ पे अपने हिसाब से जो वैल्यू दोगे वेरी ए बी एल ई, वो वैल्यू आओगी। ठीक है, क्लियर। अब लीनियर फंक्शन जो होता है ना, मैं अभी थ्योरी लेके आऊँगा तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा जब हम प्लॉट करेंगे। लीनियर फंक्शन को एक एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल के थ्रू भी आप उसको डिस्कस कर सकते हो। मैं यहाँ लिखता हूँ linear function with one explanatory variable. Okay, इसका मतलब क्या हुआ? मतलब क्या हुआ कि हम एक वेरिएबल भी यूज कर सकते हैं किसी भी प्रिडिक्शन के लिए। We can use one variable O N E, ठीक है, V A R I A B L E for prediction, P R E D I C T I O N. ठीक है, मान लो कि जैसे हमको कैलोरी बर्नेज का हमको प्रिडिक्शन करना है एवरेज पल्स के थ्रू। ठीक है, ये देखो दे रहा है ना, जो कैलोरी बर्नेज जो है इसका मुझको प्रिडिक्शन करना है एवरेज पल्स के थ्रू, क्योंकि मैंने क्या बोला ये दोनों वैल्यू आपस में डिपेंडेंट है। तो देखो 80 के हिसाब से ये 240 आया, 85 के हिसाब से 250 आया, 90 के हिसाब से 260 आया। ठीक है, तो मैं यहाँ उसको एक वैल्यू दूंगा, पहले उसको एक फॉर्मूला दूंगा कि भाई मेरे को आप कैलोरी बर्नेज जो है वो निकाल के दे दो। तो मैं कैसे करूँगा, यहाँ पे यहाँ बेसिकली मैं लिखूंगा एफ, मैं सिंगल वेरिएबल पे ले रहा हूँ ना, एफ एक्स, ठीक है, इज इक्वल टू, यहाँ पर इसको कमेंट दे देता हूँ, F X is equal to two X, ठीक है, प्लस एट्टी मैंने दे दिया। अब आप इसको इसके साथ रिलेट कर लो, ठीक है, मैं इसको ऊपर नीचे लिखता हूँ, ठीक, देखो जो मैंने लिखा है मैं उसके हिसाब से इसको रिलेट कर रहा हूँ। अब ये बता देता हूँ कि ये बेसिकली अपन ने लिखा क्या है। एफ क्या हो गया, हमारा आउटपुट हो गया, वो मैंने यहाँ पे देखो ऊपर में लिखाया हुआ है, ठीक है। This function calculate a dependent value, ठीक है, जहां पर प्रिडिक्शन होगा, ठीक है। तो अब फंक्शन एक्स है, ठीक है, फंक्शन एक्स है, इसको भी रिलेट कर देते हैं। चलो मतलब मैं पूरा कंप्लीट कर देता हूं इसको ताकि आपका थ्योरी खत्म हो जाए। एफ एक्स क्या है, एफ एक्स बेसिकली है आपका द आउटपुट, ठीक है, मतलब जो एक तरह का नंबर जहां हमको प्रिडिक्टेड वैल्यू मिलेगी किसकी, कैलोरी बर्नेज की। ओके, हम यही वाला एग्जांपल ले रहे हैं, ठीक है। अब नीचे आ जाओ, अब इसमें देखो एक वैल्यू आई आपकी एफ एक्स के साथ में एक्स। एक्स क्या है, एक्स बेसिकली इनपुट है, ठीक है, समझ लो which is average pulse, P P P U L S E, okay, average pulse जैसे 80, 85, 90, 95 ये लिया है ना अपन ने, तो वैसे ही अपन यहाँ पे ले रहे हैं, ठीक है। ओके, डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट वैल्यू है। ओके, अब फिर नीचे आ जाओ, अब देखो वहां पे मैंने दिया हुआ है टू, टू एक्स दिया हुआ है ना मैंने, तो इसमें यार ये टू क्या है, टू बेसिकली क्या हो गया, हमारा स्लोप हो गया, जो हमने मैंने ऊपर यहाँ पे पूरा दिया हुआ है। आप बस इसी को रिलेट करोगे तो मैं वही वही लिख रहा हूँ जो ऊपर लिखा हुआ है बेसिकली, ठीक है। मतलब एक तरह से हमारा, अब मैं रियल लाइफ में ले रहा हूँ, ये इसकी डेफिनेशन थी और इसको मैं अभी इस एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पे लिखवाता जा रहा हूँ कि ये बेसिकली है क्या। ये क्या स्पेसिफाई करेगा कि कितना कैलोरी बर्नेज बढ़ता है जिसके कारण हमारा एवरेज पल्स भी बढ़ता है, ठीक है, क्लियर। मैं यहाँ लिखता हूँ कि specify, S P E C I F I E S, specify how much calorie burnage, spelling देख लेना यार, कंसिडर कर लेना, increases if the A V G A V E R A G E average pulse P U L S E increases by one. Okay, मतलब आप ये समझो कि कितना स्टीप डायगोनल लाइन होती है। ओके, अभी आप प्लॉटिंग में आप सब देखोगे ना तो पूरा क्लियर हो जाएगा। उसके बाद मैंने एक और वैल्यू ले ली, मैंने क्या ले लिया, 80, ठीक है। 80 क्या है मेरा, 80 मेरा इंटरसेप्ट है, सी पी टी, मतलब एक तरह की fixed value, V A L U E. Okay, ये वैल्यू सेम डिपेंडेंट वैल्यू जैसी है, ठीक है।
तो ये बेसिकली हमारा आउटपुट कुछ इस तरह से बनता है। और जब हम प्लॉट करते हैं तो प्लॉटिंग में कुछ इस तरह का आपके पास बनेगा ऐसा, और इस तरह का प्लॉट बनता है। एक स्ट्रेट लाइन भी बनती है, फिर कभी-कभी स्कैटर प्लॉट भी बनता है। बहुत कुछ चीज़ें हैं जो अपने मैटप्लॉटलिब पे देखी हुई है, है ना, साइपाई पे भी देखी हुई है, ठीक है। तो हम उसके बारे में पूरा डिस्कस करेंगे। यहाँ वाई एक्सिस होता है, यहाँ एक्सिस होता है। अब जो लिखा है अपन ने, इसको अपन लेके जाएंगे किसमें, प्लॉटिंग वाले रेशियो में, तो और क्लियर हो जाएगा। ओके, मैं इसको क्लोज करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। आ, एक ये, ओके, चलो अब मैं आपको बताता हूँ कि अब इसको बेसिकली प्लॉट कैसे करना है, ठीक है। यहाँ पे एक कमेंट लिखते हैं, यहाँ लिखते हैं data science P L O T T I N G, plotting. ये तो आपका थ्योरी थ्योरी हो गया। अब मेन प्रैक्टिकल अपन करेंगे। जैसे कि अपने पास में आ, ये वाला डेटा सेट उठाते हैं अपन, अपन ने लिया हुआ है ना data dot C S V, यही वाली, ठीक है, जो अपन ने यहाँ पे खोला हुआ है, इसी को उठाएंगे और इसी पे करेंगे। एक तरह से ये समझो कि ये आपका एक स्पोर्ट्स का मान लो हेल्थ डेटा सेट है, ठीक है, जो मैंने पहले बताया था। तो अब इसी चीज़ को अपन प्लॉट करते हैं, ठीक है। तो ये कैसे करोगे, नीचे आ जाओ, यहाँ पे हम क्या करेंगे, वी कैन, ऐसे लिखता हूँ, we can first plot the values of average pulse, A V E R A G, average pulse, ठीक है, against calorie burnage, B U R N A G E, ठीक है। और किसका यूज करेंगे अपन, by using the matplotlib, ठीक है। ये बहुत पावरफुल लाइब्रेरी है जिसके थ्रू आप प्लॉटिंग कर सकते हो। ओके, कैसे करोगे, सबसे पहले तो भाई इंपोर्ट कर लो। इंपोर्ट किसको करोगे, मैटप्लॉटलिब को, मैटप्लॉटलिब डॉट पाई प्लॉट, ठीक है। ये मैंने आपको पूरा बताया हुआ है मैटप्लॉटलिब की सीरीज में। एस पी एल टी कर दो, उसको एलियास बना दो, इतना बड़ा नहीं लिखना है तो, ओके। और अब क्या करते हैं कि अपन प्लॉट करते हैं, ठीक है। अपने पास ये data dot C S V है ना, तो अपन इसको प्लॉट करेंगे। ओके, तो मैं यहाँ पे लेता हूँ मुझे ना पुराना वाला उठाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, print health data read C S V मैंने किया, ठीक है, मैं यही करता हूँ सेम। ओके, अब इसको मिक्सअप कैसे करोगे, पहले मैं यहाँ इसको पेस्ट कर देता हूँ। ये देखो simple, import pandas as P D, health data हमने रीड सी एस वी करा ली, मैटप्लॉटलिब के थ्रू यहाँ पे ये अपन ये लिया है। हेल्थ डेटा को अपन जब प्रिंट करेंगे तो अपने पास हेल्थ डेटा का आउटपुट आ जाएगा। तो मैं अभी इसको बस रीड करवा रहा हूँ, ठीक है, मैं उसको प्रिंट नहीं करवा रहा हूँ। ये क्लियर है? दो मॉड्यूल को आप कैसे आपस में जोड़ोगे, ठीक है। हमने मैटप्लॉटलिब इंपोर्ट किया है पाईप्लॉट के लिए, और पांडास के थ्रू मैं जो सी एस वी है, dirty data dot C S V नहीं, simple data dot C S V, इसको इंपोर्ट करना है, ठीक है। और हेडर देख लेते हैं एक बार, यस, बाकी सब चीज़ें ठीक है, सेपरेटर भी हमने दिया हुआ है, परफेक्ट, ओके। और या एक काम करो, अगर आपको लगता है तो इसको अपन देख भी लेते हैं एक बार, data dot C S V save, मैं एग्जीक्यूट करता हूँ, एक बार देख लेते हैं ना, क्या प्रॉब्लम नहीं है, क्यों एरर आया यार, उससे अच्छा तो देखना अच्छा होता है। हम्म, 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 हम्म। हाँ, बहुत टाइम लेता है ये कभी कभी, ठीक है, वेट करते हैं। वाह, आ गया, ठीक है, मतलब दस रो और छः कॉलम है हमारे पास परफेक्टली, है ना। पहला वाला ग्यारह हो गया, दस रो छः कॉलम, ये एग्जीक्यूट हो गया, हम हमने लोड कर लिया है, ओके। अब मैं इस प्रिंट डेटा को टाटा कर देता हूँ, ठीक। मैंने क्या किया है, इंपोर्ट मैटप्लॉटलिब किया। अब इस सबको उठा के मेरे को कहाँ पे लेके आना है, पाईप्लॉट पे लेके आना है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इसको लिखूँगा हेल्थ डेटा, हेल्थ डेटा है हमारा, उसके नाम से वेरिएबल है, डॉट करोगे और आप करोगे प्लॉट, ठीक है। ये आ गया प्लॉट आपके पास में। अब इसके अंदर आप क्या करो, एक्स और वाई होता है प्लॉट में, है ना। प्लॉट में क्या होता है, एक्स और वाई। मैं एक तो दिखा देता हूँ, ये हमारा प्लॉट है, ओके। ये आपका हो गया नीचे एक्स एक्सिस, ये हो गया आपका वाई एक्सिस। तो हम एक्स एक्सिस में क्या लेने वाले हैं, जो हमारा एवरेज पल्स वाला जो कॉलम है, पल्स वाला, ठीक है। और यहाँ पे क्या लेने वाले हैं, कैलोरी, कैलोरी बर्नेज, जो दो कॉलम अपन जिसके ऊपर रिसर्च करने वाले हैं, बर्नेज, ठीक है, ऐसे करने वाले हैं हम। तो हम यहाँ क्या करेंगे, इस प्लॉट के अंदर मैं लिखूंगा एक्स, एक्स एक्सिस के लिए इज इक्वल टू, यहाँ पर मैं इसको दे दूंगा सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में, आप डबल भी ले लो कोई दिक्कत नहीं है। अब आप क्या करो, इसको एज इट इज़ कॉपी करना है आपको, है ना, एरर नहीं आना चाहिए। तो एक काम करो, सीधे data dot C S V में जाओ और यहाँ से इसी को कॉपी कर लो, क्योंकि एक भी केस सेंसिटिव रहता है तो केस सेंसिटिविटी वाली चीज़ें यहाँ नहीं आनी चाहिए। ओके, ये हो गया एवरेज पल्स कॉपी। अब हमको एक्स की वैल्यू हो गई, अब वाई की वैल्यू भी दे देता हूँ मैं यार, वाई की वैल्यू भी मैं दे दूँ कौन सी, कैलोरी बर्नेज। तो ये हो गया मेरा कैलोरी बर्नेज। ओके, नीचे आ जाओ, यहाँ पेस्ट कर दो कैलोरी बर्नेज, ठीक। फिर यहाँ जाऊँगा नीचे, अब मैं यहाँ पर एक और कॉमा लगाऊंगा, यहाँ लिखूंगा काइंड, ठीक है। देखो काइंड अभी ये नए वाले फंक्शन में आया नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि काइंड नहीं है, ठीक है, काइंड है। ओके, डॉट, अब यहाँ मैं कर दूंगा लाइन। क्यों मैं कर रहा हूँ, क्योंकि बेसिकली मुझे क्या करना है, मुझे ये करना है कि एक स्ट्रेट लाइन खींचनी है। तो जैसे मैं स्कैटर प्लॉट के लिए स्कैटर करता था ना, वैसे ही मैं बोला हूँ कि मुझे जो भी आप दिखाओगे वो लाइन के थ्रू दिखाना। तो जो काइंड है ये हमें ये बताता है कि किस टाइप का प्लॉट हमको चाहिए। अगर हमको कोई स्ट्रेट लाइन खींचनी है तो हम kind is equal to inverted comma line ऐसा लिखते हैं, ठीक है। ये क्लियर हुआ? ओके, अब मैं आ जाता हूँ नीचे और यहाँ पर लिखता हूँ पी एल टी पाई प्लॉट के लिए, ठीक, और यहाँ लिखता हूँ वाई लिम, ठीक है। अभी आप बोलोगे ये सर वाई लिम क्या है, पहले मैं लिख लेता हूँ, ठीक, फिर आपको समझा देता हूँ। वाई, यहाँ पर मैं कर देता हूँ Y M I N is equal to zero, okay, और P L T dot X lim ये कर दो X M I N is equal to zero, ठीक है। ये मैंने क्या किया, जो पी एल टी वाई लिम और P L T X lim function होता है, ये हमें ये बताता है कि कौन सी वैल्यू हमको चाहिए एक्स एक्स के एक्स एक्सिस के लिए स्टार्ट करने के लिए, ठीक है। जैसे मैंने इसको बोला कि आप एक्स में ज़ीरो से शुरू करो, अगर मैं यहाँ टेन लिखता तो जो मेरा प्लॉटिंग था वो टेन से शुरू होता, मतलब मान लो यहाँ पे वन टू थ्री ऐसे होता ना, तो वो प्लॉट लगभग यहाँ से लाइन शुरू होती ऐसे। तो ऐसी तो लाइन होती नहीं है ना, लाइन कहाँ से शुरू होती है, हमेशा ऐसी शुरू होती है ना। तो ये वाला पॉइंट आपका ज़ीरो है, तो मैंने एक्स एक्सिस को ये बोला है, एक्स और वाई दोनों को ये बोला है कि आप जो भी कुछ करोगे यहाँ से शुरू करना, ओके। तो वही मैंने यहाँ लिखा है काइंड लाइन के लिए, और पी एल टी वाई लिम, ठीक है, वाई मिनिमम ज़ीरो से स्टार्ट करो और एक्स लिम में एक्स मिनिमम ज़ीरो से स्टार्ट करो, ताकि मेरे पास प्लॉट जो है वो कुछ इस रूप में आए, ना कि इस रूप में या फिर इस रूप में, ठीक है। ये प्रैक्टिसेस होती हैं, बहुत काम करती हैं। अब सिंपल मैं कर देता हूँ P L T dot show. P L T show क्या करूँगा, पी एल टी शो करने के लिए क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मुझको आउटपुट चाहिए।
ठीक है, मेरे हिसाब से आपको क्लियर हो गया होगा। अब मैं क्या करता हूँ, इसको सीधे सीधे एग्जीक्यूट कर देता हूँ। हमारे पास एक बढ़िया सा ना प्लॉट जो है ये ओपन होके आ जाएगा। एक्स एक्सिस में लगभग डेटा के अकॉर्डिंगली ये वाला डेटा है, मतलब समझ लो वही ट्वेंटी फोर्टी इस टाइप से आएगा। ये देखो आगे आपके सामने प्लॉट, मैं इसको बड़ा कर दूँ, ठीक है। आप ये देखो, अब आप बोलोगे सर ज़ीरो से शुरू होना था, नहीं मेरे भाई, क्योंकि हमारे पास आउटपुट वैसा नहीं है ना, इसलिए इसने यहाँ से शुरू किया एट्टी से, क्योंकि हमने एट्टी लिया हुआ है, है ना, हमने एट्टी लिया हुआ है। मैं इसको समझा देता हूँ आपको। आप इस, इस पूरे इसको तो आपने देख लिया पूरा, ठीक है, ये वाला चैप्टर आपने पूरा देख लिया ना, ये आपको समझ में आ गया, ठीक। अब मैं इसको समझा देता हूँ कि बेसिकली ये है क्या। ये जो नीचे देखो एवरेज पल्स लिखा हुआ है, ओके, इसको बहुत छोटा करते हैं, ओके। ये नीचे वाला एरिया आपका एवरेज पल्स हो गया, एक्स एक्सिस, ऊपर वाला एरिया आपका वाई वाला आपका कैलोरी बर्नेज हो गया, ठीक है। अब आप इसमें सिंपल देख सकते हो एक relationship, relationship R E L A T I O N, ठीक है, रिलेशनशिप आप समझ जाना ये क्या लिखा है मैंने, रिलेशनशिप है किसके बीच में, एवरेज पल्स के बीच में और कैलोरी बर्नेज के बीच में, ठीक है, एक रिलेशनशिप ही निकली है ना। कैलोरी बर्नेज जैसे जैसे बढ़ रहा है, ये देखो आप, कैलोरी बर्नेज जैसे जैसे बढ़ रहा है वैसे वैसे एवरेज पल्स भी बढ़ता जा रहा है। अगर कैलोरी बर्नेज अपने यहाँ दिया और एवरेज पल्स नहीं बढ़ता तो लाइन ग्राफ कुछ ऐसा जाता, लेकिन क्या हो रहा है, कैलोरी बर्नेज भी ऊपर की तरफ जा रहा है देखो, और ये भी, ये भी जो है ये इधर की तरफ भाग रहा है, मतलब ये चीज़ इधर जा रही है और ये चीज़ इधर जा रही है, मतलब दोनों इंक्रीज हो रहा है, इसलिए वो डायगोनल में इंक्रीज हो रहा है, परपेंडिकुलर जिसको अपन बोलते हैं ना, नाइन्टी डिग्री फोर्टी फाइव डिग्री, है ना। क्लियर हुआ? जैसे कि मान लो ये एक प्लॉट है, अगर ये चीज़ नहीं बढ़ेगी तो मेरा लाइन कैसे बनेगा, ऐसे बनेगा कुछ, क्योंकि यहाँ पे टेन थर्टी फोर्टी ये बढ़ रहा है। अगर एक और प्लॉट लो, अगर यहाँ वाली चीज़ नहीं बढ़ेगी तो मेरा लाइन कैसे बनेगा, ऐसे बनेगा, क्योंकि ये बढ़ रहा है। लेकिन अगर दोनों बढ़ता है तो मेरी लाइन कैसे बनेगी, ऐसे बनेगी, ठीक है। तो इसने क्या किया, 80 से इसने शुरू किया है ना, तो ये देखो 80 से ये लाइन इस तरह से हो गई है, इस तरह से ये बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, मतलब दोनों इक्वल प्रोपोर्शन में काम कर रहा है, डिपेंडेंट है एक दूसरे पे। जब ये बढ़ता है तो ये बढ़ता है, ये बढ़ता है तो ये बढ़ता है, ठीक है। इस तरह से बेसिकली आप एनालिसिस करोगे। अब आप बोलोगे यार एक चीज़ जो मैंने आपको बताया कि ये लाइन पूरी फुल ड्रॉ क्यों नहीं है, यहाँ तक क्यों नहीं है, तो हमने 80 लिया हुआ है इसलिए नहीं है। जो जो क्वेश्चंस दिमाग में आ रहे हैं ना, मैं उनको सॉर्ट आउट करता जा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि हमने, आप मिनिमम वैल्यू देखो कहाँ की, आ, इसकी, ओके, इसकी 80, देखो मिनिमम वैल्यू कितनी है, 80 है, 80 से शुरू हुई है, ये 0 से शुरू हुई है क्या? 80 मिनिमम वैल्यू है ना, तो मिनिमम वैल्यू से ही तो वो स्टार्ट करेगा यार। और कहाँ तक जाएगा, 125 तक जाएगा। अभी आप देखो 125 तक, ये देखो 120 और ये देखो 5, यहाँ तक गया ये 125 तक प्रॉपर, ठीक है, क्लियर। अगर मैं देखो इसको 80 को हटा दूँ यहाँ से, वहाँ पे 90 कर देता हूँ, इस पे यहाँ पे 90 कर देता हूँ, तो वो 90 से शुरू हो जाएगा, ठीक है। सिंपल सा है, इसमें कोई वो दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, तो ये जो प्लॉट है ना हमने जो बनाया, ये बेसिकली हमने मैथमेटिकल फंक्शन का यूज़ किया है कैलोरी बर्नेज को प्रेडिक्ट करने के लिए कि उसका जो रेट है वो क्या है। तो इससे हमको सिंपल सा कंक्लूजन ये मिलता है एनालिसिस के रूप में कि जब भी एवरेज पल्स 80 होता है तो कैलोरी बर्नेज 240 हो जाता है, ठीक है। ये देखो 80 वाला पॉइंट, ये देखो 80 वाला पॉइंट, जैसे ही ये 80 में पहुंचता है कैलोरी बर्नेज, ये देखो 240, यहाँ पे अपन ने देखा है ना, उस पर दिया हुआ है एक्सेल शीट में, ये सिंपल बन रहा है ना। जब कैलोरी बर्नेज 80 था तब ये 240 हो गया। जब कैलोरी बर्नेज 90 होता है, यहाँ पे लगभग 90 होता है, तो क्या होता है, ये लगभग मुझको ध्यान है ये शायद 260 कुछ था ना वो, एक मिनट देख लेते हैं ना यार, ये देखो 90 पे 260 था, है ना, और 100 पे ये 280 चला गया है, ठीक है। मतलब आ, एक मिनट नीचे आ जाता हूँ, ये हो गया आपका 80 वाला लाइन, सॉरी ये गलत हो रहा है मेरे से, मतलब लाइन मैं सही नहीं खींच पा रहा हूँ, स्ट्रेट कोशिश करता हूँ माउस से बनाने की। ये लगभग 240 गया है, यहाँ पे लगभग 90 होगा क्योंकि ये 100 है, तो ये अगर 90 होता है मान लो, तो ये देखो यहाँ पे आया, ठीक है, और ये लगभग 260 कुछ जाएगा, ये यहाँ पे जाएगा क्योंकि इसके बीच में 50 है, तो ये यहाँ पे कुछ जाएगा, है ना। अगर आप सीधा सीधा लोगे, मैं कोशिश कर रहा हूँ सीधा सीधा बनाने की, आह बन गया, ठीक है। ये देखो ये 260 पे 90 गया, 100 पे 280 था, तो ये देखो 100 पे जाता हूँ मैं ऐसे, और ये कुछ यहाँ पे जाता है ये, तो अगर मैं यहाँ पर 280 मानता हूँ मान लो, तो इसको स्ट्रेट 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 लेते जाओ लेते जाओ लेते जाओ, ये देखो ये इसी के आसपास पहुँचता है, मतलब वो परफेक्ट है, अपन ने लाइन थोड़ी टेढ़ी खींची ना इसलिए ऐसा आया, ठीक है, समझ गए ना। मतलब ये एक पैटर्न है, मतलब एवरेज पल्स इंक्रीज होता है 10 से, तो कैलोरी बर्नेज भी 20 से इंक्रीज होता है, है ना। देखो हमने 10-10 से बढ़ाया, यहाँ 10-10 का इंटरवल है, और कैलोरी बर्नेज का इंटरवल कितना है, ये 280 था, फिर ये 260 था, और यहाँ पे 240 था, इसका इंटरवल कितना है 20। मतलब सिंपल सा है, एवरेज पल्स जब 10-10 से बढ़ता है, 10 से बढ़ता है, तो कैलोरी बर्नेज जो है वो 20 से बढ़ता है। देखो प्रॉपर एनालिसिस हो गया इसमें, ओके, ठीक है, मैं इस प्लॉट को यहाँ पे रोकता हूँ। होप आपको ये, ये चीज़ क्लियरली एक्सप्लेन हो गई होगी कि आपको लिखना कैसे, रीड कैसे कराना है। ठीक है, ये हमने क्यों यूज़ किया पांडास सी एस वी फाइल को रीड कराने के लिए। फिर अपन ने सिंपल ये चीज़ मैंने पूरी आपको समझा दी है, एनालिसिस भी आपको मैंने बता दिया है। ठीक है, अब मैं अगले चैप्टर पे ना ये जो चीज़ थी ना, ये जो अपन ने लिखा था ये वाला टू एक्स प्लस एट्टी, मतलब स्लोप और इंटरसेप्ट, कौन कौन सा, ये देखो स्लोप और इंटरसेप्ट, मैं इन दोनों को ना थोड़ा सा ब्रीफ करूंगा। ठीक है, कि आ-, अपने को ये मिला कैसे, मैंने यहाँ पे इस प्लॉटिंग डायग्राम में ही उसको बनाया कैसे, मैं उसको ब्रीफ करूंगा। ठीक है, चलो ओके, आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। कोई कुछ कमेंट होती है ना तो मुझे कमेंट करना, ठीक है, मैं उस पर ही बताता हूँ फिर। चलो ओके।